श्रीमद भगवद गीता भावार्थ सहित अध्याय दो श्लोक एक अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक अर्जुन की कायरता के विषय में श्री कृष्णार्जुन संवाद। संजय उवाच तम तथा कृपयाविष्टमिश्रुपूर्णाकुलक्षणम विषीदन्तमिदम् वाक्यमुवाच मधुसूदनः। भावार्थ संजय बोले, उस प्रकार करुणा से व्याप्त और आंसुओं से पूर्ण तथा व्याकुल नेत्रों वाले शोकयुक्त उस अर्जुन के प्रति भगवान मधुसूदन ने यह वचन कहा। श्लोक दो अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक श्री भगवानुवाच कुत्स्त्वाकश्मलमिदं विषमे समुपस्थितम् अनार्यजुष्टमस्वर्ग्यम कीर्तिकर्मर्जुन। भावार्थ श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, तुझे इस असमय में यह मोह किस हेतु से प्राप्त हुआ? क्योंकि न तो ये श्रेष्ठ पुरुषों द्वारा आचरित है, न स्वर्ग को देने वाला है और न कीर्ति को करने वाला ही है। श्लोक तीन अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक क्लब्यम मा स्म गमय पार्थ नैतत्वयुपद्यते क्षुद्रम हृदय दौर्बल्यम त्यक्त्वोत्तिष्ठ परतप। भावार्थ इसलिए है अर्जुन, नपुंसकता को मत प्राप्त हो, तुझमें यह उचित नहीं जान पड़ती। हे परंतप, हृदय की तुच्छ दुर्बलता को त्याग कर युद्ध के लिए खड़ा हो जा। श्लोक चार अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक अर्जुन उवाच कथ भीष्मः संख्ये द्रोण च मधुसूदन इषुभ्यः प्रतियोत्स्यामि पूजा हवृसूदन। भावार्थ अर्जुन बोले, हे मधुसूदन, मैं रणभूमि में किस प्रकार बाणों से भीष्म पितामह और द्रोणाचार्य के विरुद्ध लड़ूंगा, क्योंकि है अरिसूदन, वे दोनों ही पूजनीय हैं। श्लोक पाँच अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक गुरुन् हत्वा हि महानुभावा अंश्रेयो भोक्तुं भैष्यम्पि लोकै हत्वार्थकामांस्तु गुरुनिहैव भुंजिया भोगा रुधिर प्रदिग्धान। भावार्थ इसलिए इन महानुभाव गुरुजनों को न मारकर मैं इस लोक में भिक्षा का अन्न भी खाना कल्याणकारक समझता हूँ, क्योंकि गुरुजनों को मारकर भी इस लोक में रुधिर से सने हुए अर्थ और कामरूप भोगों को ही तो भोगूंगा। श्लोक छह अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक न चैतद्विद्मः कतरन्नो गरियो यद्वा जयेम यदि वा नो जयेयुः यानेव हत्वा न जिजीविषांस्तेव स्थिताः प्रमुखे धार्तराष्ट्राः। भावार्थ हम ये भी नहीं जानते कि हमारे लिए युद्ध करना और न करना इन दोनों में से कौन सा श्रेष्ठ है, अथवा ये भी नहीं जानते कि उन्हें हम जीतेंगे या हमको वे जीतेंगे, और जिनको मारकर हम जीना भी नहीं चाहते वे ही हमारे आत्मीय धृतराष्ट्र के पुत्र हमारे मुकाबले में खड़े हैं। श्लोक सात अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक कार्पण्यदोषोपहत स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्म सम्मुचेता यच्छ्रेयः स्यानिश्वितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेह शाधि मात्वा प्रपन्नम। भावार्थ इसलिए कायरता रूप दोष से उपहत हुए स्वभाव वाला तथा धर्म के विषय में मोहित चित हुआ मैं आपसे पूछता हूँ कि जो साधन निश्चित कल्याणकारक हो वह मेरे लिए कहिए, क्योंकि मैं आपका शिष्य हूँ।
इसलिए आपके शरण हुए मुझको शिक्षा दीजिए। श्लोक आठ अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक न ही प्रपश्यामि ममापनुद्या। द्यछोकमुच्छोषणमिन्द्रियाणाम अवाप्य भूमावस्पत्रमृधं राज्यम सुराणामपि चाधिपत्यम भावार्थ क्योंकि भूमि में निष्कंटक धन धान्य संपन्न राज्य को और देवताओं के स्वामीपने को प्राप्त होकर भी मैं उस उपाय को नहीं देखता हूँ जो मेरी इंद्रियों के सुखाने वाले शोक को दूर कर सके। श्लोक नौ अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक संजय उवाच एवमुक्त्वा हृषीकेश गुडाकेशः परतप न योत्स्य इति गोविंद मुक्त्वा तूष्णी बभूव। भावार्थ संजय बोले, हे राजन, निद्रा को जीतने वाले अर्जुन, अंतर्यामी श्री कृष्ण महाराज के प्रति इस प्रकार कहकर फिर श्री गोविंद भगवान से युद्ध नहीं करूंगा ये स्पष्ट कहकर चुप हो गए। श्लोक दस अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक तमुवाच हृषीकेशः प्रहसन्निव भारत सेन्योरुभयो मध्ये विषीदन्तमिदं वचः। भावार्थ हे भरतवंशी धृतराष्ट्र, अंतर्यामी श्री कृष्ण महाराज दोनों सेनाओं के बीच में शोक करते हुए उस अर्जुन को हंसते हुए से यह वचन बोले। श्लोक ग्यारह अध्याय दो। सांख्य योग श्लोक सांख्य योग का विषय श्री भगवानुवाच अशोच्यानन्विशोचत्वं प्रज्ञादांश भाष्य गतासु नक्तासूंश्च नानुशोचन्ति पंडिताः। भावार्थ श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, तू न शोक करने योग्य मनुष्यों के लिए शोक करता है और पंडितों के से वचनों को कहता है, परंतु जिनके प्राण चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राण नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडित जन शोक नहीं करते। श्लोक बारह अध्याय दो। सांख्य योग श्लोक न त्वेहं जातु नासम न त्वं नेमे जनाधिपाः न चैव न भविष्यामः सवे वयं तः परम। भावार्थ न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था अथवा ये राजा लोग नहीं थे, और न ऐसा ही है कि इससे आगे हम सब नहीं रहेंगे। श्लोक तेरह अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक देहिनोस्मिन् यथा देहे कौमार यौवन जरा तथा देहांतर प्राप्तिधीरस्तत्र न मुह्यति। भावार्थ जैसे जीवात्मा की इस देह में बालकपन, जवानी और वृद्धावस्था होती है, वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ति होती है, उस विषय में धीर पुरुष मोहित नहीं होता। श्लोक चौदह अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण सुख दुःखदाः आगमापायिनो नित्यास्तांस्तितिक्षस्व भारत। भावार्थ हे कुंती पुत्र, सर्दी गर्मी और सुख दुख को देने वाले इंद्रिय और विषयों के संयोग तो उत्पत्ति विनाशशील और अनित्य हैं, इसलिए हे भारत, उनको तू सहन कर। श्लोक पंद्रह अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक यम ही न व्यथयन्त्येते पुरुषः पुरुषशब समदुख सुख धीर।
सोमृतोए कल्पते। भावार्थ क्योंकि हे पुरुष श्रेष्ठ, दुहक सुख को समान समझने वाले जिस धीर पुरुष को ये इंद्रिय और विषयों के सहयोग व्याकुल नहीं करते, वह मोक्ष के योग्य होता है। श्लोक सोलह अध्याय दो। सांख्य योग श्लोक नासतो विद्यते भावो नाभावो विद्यते सतः उभयोरपि दृष्टोन्स्त्वन्युस्तवदर्शिभिः। भावार्थ असत वस्तु की तो सत्ता नहीं है और सत का अभाव नहीं है। इस प्रकार इन दोनों का ही तत्व तत्वज्ञानी पुरुषों द्वारा देखा गया है। श्लोक सत्रह अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक अविनाशी तु तद्विद्धि यान सर्वमिदं ततम विनाशमव्ययस्यास्य न कश्चित् कर्तुमर्ति। भावार्थ नाशरहित तो तू उसको जान जिससे ये संपूर्ण जगत दृश्यवर्ग व्याप्त है। इस अविनाशी का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है। श्लोक अठारह अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक अंतवंत इमे देहा नित्यस्योक्ताः शरीरिणः अनाशिनोप्रमेयस्य तस्मायुध्यस्व भारत। भावार्थ इस नाशरहित अप्रमेय नित्य स्वरूप जीवात्मा के ये सब शरीर नाशवान कहे गए हैं, इसलिए हे भरतवंशी अर्जुन, तू युद्ध कर। श्लोक उन्नीस अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक य एन वेति हंतार यश्चैन मन्यते हतम उभौ तो न विजानीतो नायम हंति न हन्यते। भावार्थ जो इस आत्मा को मारने वाला समझता है तथा जो इसको मरा मानता है, वे दोनों ही नहीं जानते, क्योंकि यह आत्मा वास्तव में न तो किसी को मारता है और न किसी द्वारा मारा जाता है। श्लोक चालीस अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक यनेहाविक्रम नाशोस्ति प्रत्यवातो न विद्यते स्वल्पम्प्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात। भावार्थ इस कर्मयोग में आरंभ का अर्थात बीज का नाश नहीं है और उल्टा फलरूप दोष भी नहीं है, बल्कि इस कर्मयोग रूप धर्म का थोड़ा सा भी साधन जन्म मृत्यु रूप महान भय से रक्षा कर लेता है। श्लोक इकतालीस अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक व्यवसायात्मिका बुद्धिरेकेह कुरुनंदन बहुशाखा ह्यनंताश्च बुद्धयो व्यवसायिनम। भावार्थ है अर्जुन, इस कर्मयोग में निश्चयात्मिका बुद्धि एक ही होती है, किंतु अस्थिर विचार वाले विवेकहीन सकौम मनुष्यों की बुद्धियां निश्चय ही बहुत भेदों वाली और अनंत होती हैं। श्लोक बयालीस चौवालीस अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक यामिमा पुष्पितां वाच प्रवदन्त्य विपश्चिताः वेद्वाद्रताः पार्थ नान्यदस्तीति वादिनः कामामानः स्वर्गप्राजन्मकर्म फलप्रदाम् क्रियाविश्लेषबहुला भोगैश्वर्यगतिः प्रति भोगैश्वर्यप्रसक्ताना तयापहृतचेतसं व्यवसायात्मिका बुद्धे समाधौ न विधीयते। भावार्थ है अर्जुन, जो भोगों में तन्मय हो रहे हैं, जो कर्मफल के प्रशंसक।
वेदवाक्यों में ही प्रीति रखते हैं, जिनकी बुद्धि में स्वर्ग ही परम प्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु ही नहीं है ऐसा कहने वाले हैं, वे अविवेकी जन इस प्रकार की जिस पुष्पित अर्थात दिखाऊ शोभायुक्त वाणी को कहा करते हैं, जो कि जन्मरूप कर्मफल देने वाली एवं भोग तथा ऐश्वर्य की प्राप्ति के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाओं का वर्णन करने वाली है, उस वाणी द्वारा जिनका चित्त हर लिया गया है, जो भोग और ऐश्वर्य में अत्यंत आसक्त हैं, उन पुरुषों की परमात्मा में निश्चयात्मिका बुद्धि नहीं होती। श्लोक 45 अध्याय 2 सांख्ययोग श्लोक त्रैगुण्य विषया वेदा निस्त्रैगुण्यो भवार्जुन निर्द्वन्द्वो नित्यस्त्वस्थो निर्योगक्षेम आत्मान। भावार्थ है अर्जुन, वेद उपर्युक्त प्रकार से तीनों गुणों के कार्य रूप समस्त भोगों एवं उनके साधनों का प्रतिपादन करने वाले हैं, इसलिए तू उन भोगों एवं उनके साधनों में आसक्तिहीन, हर्ष, शोकादि द्वंद्वों से रहित नित्य वस्तु परमात्मा में स्थित योग अप्राप्त की प्राप्ति का नाम योग है। क्षेम प्राप्त वस्तु की रक्षा का नाम क्षेम है। को न चाहने वाला और स्वाधीन अंतःकरण वाला हो। श्लोक 46 अध्याय 2 सांख्ययोग श्लोक यावनत उद्पाने सर्वतः संप्लुतोदके तावान सर्वेषु वेदेषु ब्राह्मणस्य विजानतः। भावार्थ सब ओर से परिपूर्ण जलाशय के प्राप्त हो जाने पर छोटे जलाशय में मनुष्य का जितना प्रयोजन रहता है, ब्रह्म को तत्व से जानने वाले ब्राह्मण का समस्त वेदों में उतना ही प्रयोजन रह जाता है। श्लोक 47 अध्याय 2 सांख्ययोग श्लोक कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफलहेतुर्भूर्मा ते संगोऽस्त्वकर्मणि। भावार्थ तेरा कर्म करने में ही अधिकार है, उसके फलों में कभी नहीं, इसलिए तू कर्मों के फल हेतु मत हो तथा तेरी कर्म न करने में भी आसक्ति न हो। श्लोक 48 अध्याय 2 सांख्ययोग श्लोक योगस्थः कुरु कर्माणि संग व्यक्त्वा धनंजय सिद्धय सिद्धयोः समो भूत्वा समत्वं योग उच्यते। भावार्थ हे धनंजय, तू आसक्ति को त्याग कर तथा सिद्धि और असिद्धि में समान बुद्धि वाला होकर योग में स्थित हुआ कर्तव्य कर्मों को कर। समत्व जो कुछ भी कर्म किया जाए उसके पूर्ण होने और न होने में तथा उसके फल में संभाव रहने का नाम समत्व है ही योग कहलाता है। श्लोक 49 अध्याय 2 सांख्ययोग श्लोक दूरेन हाव कर्म बुद्धियोगाधनंजय बुद्धौ शरण मन्विच्छा कृपणाः फलहेत्वः। भावार्थ इस समत्वरूप बुद्धियोग से सकाम कर्म अत्यंत ही निम्न श्रेणी का है, इसलिए हे धनंजय, तू संबुद्धि में ही रक्षा का उपाय ढूंढ अर्थात बुद्धियोग का ही आश्रय ग्रहण कर, क्योंकि फल के हेतु बनने वाले अत्यंत दीन हैं। श्लोक पचास अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक बुद्धियुक्तो जहाति उभे सुकृत दुष्कृते तस्माद्योगाय युज्यस्व योगः कर्मसु कौशलम। भावार्थ समबुद्धियुक्त पुरुष पुण्य और पाप दोनों को इसी लोक में त्याग देता है, अर्थात उनसे मुक्त हो जाता है। इससे तू समत्व रूप योग में लग जा। ये समत्व रूप योग ही कर्मों में कुशलता है, अर्थात कर्मबंध से छूटने का उपाय है। श्लोक इक्यावन अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक कर्मजम बुद्धियुक्ता ही फल त्यक्त्वा मनीषिणः जन्मबंध विनिर्मुक्ताः पदम गच्छन्त्यनाम्यम। भावार्थ क्योंकि संबुद्धि से युक्त ज्ञानी जन कर्मों से उत्पन्न होने वाले फल को त्याग कर जन्मरूप बंधन से मुक्त हो निर्विकार परम पद को प्राप्त हो जाते हैं। श्लोक बावन अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक यदा ते मोहलिल बुद्धिर्व्यतितृष्यति तदा गन्तासि निर्वेदम श्रोतव्यस्य श्रुतस्य च। भावार्थ जिस काल में तेरी बुद्धि मोहरूपी दलदल को भली भांति पार कर जाएगी, उस समय तो सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोक और परलोक संबंधी सभी भोगों से वैराग्य को प्राप्त हो जाएगा। श्लोक तिरपन अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक श्रुति विप्रतिपन्ना ते यदा स्थास्यति निश्चला समाधावचला बुद्धिस्तदा योगम वापससी। भावार्थ भांति भांति के वचनों को सुनने से विचलित हुई तेरी बुद्धि जब परमात्मा में अचल और स्थिर ठहर जाएगी, तब तू योग को प्राप्त हो जाएगा, अर्थात तेरा परमात्मा से नित्य सहयोग हो जाएगा। श्लोक चौवन अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक स्थिर बुद्धि पुरुष के लक्षण और उसकी महिमा। अर्जुन उवाच स्थित प्रज्ञस्य का भाषा समाधिस्थस्य केशव स्थित धीय की प्रभाषेत किमासीत व्रजित किम। भावार्थ अर्जुन बोले, हे केशव, समाधि में स्थित परमात्मा को प्राप्त हुए स्थिर बुद्धि पुरुष का क्या लक्षण है? वो स्थिर बुद्धि पुरुष कैसे बोलता है, कैसे बैठता है और कैसे चलता है? श्लोक पचपन अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक श्री भगवानुवाच प्रजहाति यदा कामाः सर्वान् पार्थ मनोगतान आत्मैवाम्ना तुष्टः स्थित प्रज्ञस्तदोच्यते। भावार्थ श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, जिस काल में ये पुरुष मन में स्थित संपूर्ण कामनाओं को भली भांति त्याग देता है और आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है, उस काल में वह स्थित प्रज्ञ कहा जाता है। श्लोक छप्पन अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक दुःखेष्वनुद्विग्नं नाह सुखेषु विगत स्पृहः वीतराग भयक्रोधः स्थितधीर्मुनिरुच्यते। भावार्थ दुखों की प्राप्ति होने पर जिसके मन में उद्वेग नहीं होता, सुखों की प्राप्ति में सर्वथा निःस्पृह है तथा जिसके राग, भय और क्रोध नष्ट हो गए हैं, ऐसा मुनि स्थिर बुद्धि कहा जाता है। श्लोक सत्तावन अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक यः सर्वत्रान्विस्नेहत तत्प्राप्य शुभाशुभम् नाभिनन्दति न द्वेष्टि तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। भावार्थ जो पुरुष सर्वत्र स्नेह रहित हुआ उस उस शुभ या अशुभ वस्तु को प्राप्त होकर न प्रसन्न होता है और न द्वेष करता है, उसकी बुद्धि स्थिर है। श्लोक अट्ठावन अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक यदा संहरते चायं कूर्मोऽङ्गनीव सर्वशः इंद्रियाणीन्द्रियार्थे भयस्तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। भावार्थ और कछुआ सब ओर से अपने अंगों को जैसे समेट लेता है, वैसे ही जब यह पुरुष इंद्रियों के विषयों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता है, तब उसकी बुद्धि स्थिर है, ऐसा समझना चाहिए। श्लोक उनसठ अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक विषया विनिवर्तन्ते निराहारस्य देहिनः रसवर्ज रसोप्यस्य पर दृष्ट्वा निवर्तते। भावार्थ इंद्रियों द्वारा विषयों को ग्रहण न करने वाले पुरुष के भी केवल विषय तो निवृत्त हो जाते हैं, परंतु उनमें रहने वाली आसक्ति निवृत्त नहीं होती। इस स्थित प्रज्ञा पुरुष की तो आसक्ति भी परमात्मा का साक्षात्कार करके निवृत्त हो जाती है। श्लोक साठ अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक यत्तो ह्यपि कौन्तेय पुरुषस्य विपश्चितः इंद्रियाणि प्रमाथीनि हरन्ति प्रसभन् मनः। भावार्थ है अर्जुन, आसक्ति का नाश न होने के कारण ये प्रमथन स्वभाव वाली इंद्रियां यत्न करते हुए बुद्धिमान पुरुष के मन को भी बलात् हर लेती हैं। श्लोक इकसठ अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक तानि सर्वाणि संयम्य युक्त आसीत मत्परः वशे ही यस्येन्द्रियाणि तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता। भावार्थ इसलिए साधक को चाहिए कि वो उन संपूर्ण इंद्रियों को वश में करके समाहित चित हुआ मेरे परायण होकर ध्यान में बैठे, क्योंकि जिस पुरुष की इंद्रियां वश में होती हैं उसी की बुद्धि स्थिर हो जाती है। श्लोक बासठ अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक ध्यायतो विषया पुंसः संगस्तेषु उपजायते सगात सजायते कामः कामाय क्रोधोभिजायते। भावार्थ विषयों का चिंतन करने वाले पुरुष की उन विषयों में आसक्ति हो जाती है, आसक्ति से उन विषयों की कामना उत्पन्न होती है और कामना में विघ्न पड़ने से क्रोध उत्पन्न होता है। श्लोक तिरसठ अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक क्रोधात् भवति सम्मोहः सम्मोहात् स्मृतिविभ्रमः स्मृतिभ्रंशात् बुद्धिनाशो बुद्धिनाशात् प्रणश्यति। भावार्थ क्रोध से अत्यंत मूढ़ भाव उत्पन्न हो जाता है, मूढ़ भाव से स्मृति में भ्रम हो जाता है, स्मृति में भ्रम हो जाने से बुद्धि अर्थात ज्ञान शक्ति का नाश हो जाता है और बुद्धि का नाश हो जाने से यह पुरुष अपनी स्थिति से गिर जाता है। श्लोक चौसठ अध्याय दो सांख्ययोग श्लोक रागद्वेषवियुक्तस्तु विषयानिन्द्रियाश्चरन् आत्मवशैर्विधेयात्मा प्रसादमधिगच्छति भावार्थ परंतु अपने अधीन किए हुए अंतःकरण वाला साधक अपने वश में की हुई राग द्वेष रहित इंद्रियों द्वारा विषयों में विचरण करता हुआ अंतःकरण की प्रसन्नता को प्राप्त होता है। श्लोक पैंसठ अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक प्रसादे सर्वदुःखाना हानिर्स्योपजायते प्रसन्नचेतसो ह्याशु बुद्धेः पर्यवतिष्ठते भावार्थ अंतःकरण की प्रसन्नता होने पर इसके संपूर्ण दुखों का अभाव हो जाता है और उस प्रसन्नचित वाले कर्मयोगी की बुद्धि शीघ्र ही सब ओर से हटकर एक परमात्मा में ही भली भांति स्थिर हो जाती है। श्लोक छियासठ अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक नास्ति बुद्धिर्युक्तस्य न चायुक्तस्य भावना न चाभाव्यतः शांतिर्शांतस्य कुतः सुखम भावार्थ न जीते हुए मन और इंद्रियों वाले पुरुष में निश्चयात्मिका बुद्धि नहीं होती और उस अयुक्त मनुष्य के अंतःकरण में भावना भी नहीं होती तथा भावनाहीन मनुष्य को शांति नहीं मिलती और शांति रहित मनुष्य को सुख कैसे मिल सकता है। श्लोक सड़सठ अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक इंद्रियाणा ही चरता यन्मनोनुविधीयते तदस्य हरति प्रज्ञा वायुनावमिवोम्भसि भावार्थ क्योंकि जैसे जल में चलने वाली नाव को वायु हर लेती है, वैसे ही विषयों में विचरती हुई इंद्रियों में से मन जिस इंद्रिय के साथ रहता है, वो एक ही इंद्रिय इस अयुक्त पुरुष की बुद्धि को हर लेती है। श्लोक अड़सठ अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक तस्माद्यस्य महाबाहो निगृहीतानि सर्वशः इंद्रियाणीन्द्रियार्थे भयस्तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता भावार्थ इसलिए हे महाबाहो, जिस पुरुष की इंद्रियां इंद्रियों के विषयों में सब प्रकार निग्रह की हुई हैं, उसी की बुद्धि स्थिर है। श्लोक उनहत्तर अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक या निशा सर्वभूतानयन तस्या जागृति संयमी यस्या जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुनयः भावार्थ संपूर्ण प्राणियों के लिए जो रात्रि के समान है, उस नित्य ज्ञान स्वरूप परमानंद की प्राप्ति में स्थित प्रज्ञ योगी जागता है और जिस नाशवान सांसारिक सुख की प्राप्ति में सब प्राणी जागते हैं, परमात्मा के तत्व को जानने वाले मुनि के लिए वो रात्रि के समान है। श्लोक सत्तर अध्याय दो। सांख्य योग श्लोक आपूर्मान्मचल प्रतिष्ठम समुद्रमापः प्रविशन्ति यद्वत् तद्वत् कामा यम प्रविशन्ति सवे स शांतिमाप्नोति न कामकामी भावार्थ जैसे नाना नदियों के जल सब ओर से परिपूर्ण अचल प्रतिष्ठा
वाले समुद्र में उसको विचलित न करते हुए ही समा जाते हैं, वैसे ही सब भोग जिस स्थितप्रज्ञ पुरुष में
किसी प्रकार का विकार उत्पन्न किए बिना ही समा जाते हैं, वही पुरुष परम शांति को प्राप्त होता है।
भोगों को चाहने वाला नहीं। श्लोक इकहत्तर अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक विहाय कामान्यः सर्वान् पुमांश्चरति निर्ममो निरहंकारः स शांतिमधिगच्छति निःस्पृहः। भावार्थ जो पुरुष संपूर्ण कामनाओं को त्याग कर ममता रहित, अहंकार रहित और स्पृहा रहित हुआ विचरता है, वही शांति को प्राप्त होता है, अर्थात वह शांति को प्राप्त है। श्लोक बहत्तर अध्याय दो। सांख्ययोग श्लोक अश ब्राह्मी स्थिति पार्थ नैना प्राप्य विमुह्यति स्थित्वा स्यान्तकालेपि ब्रह्मनिर्वाणं रक्षति। भावार्थ है अर्जुन, ये ब्रह्म को प्राप्त हुए पुरुष की स्थिति है, इसको प्राप्त होकर योगी कभी मोहित नहीं होता और अंतकाल में भी इस ब्राह्मी स्थिति में स्थित होकर ब्रह्मानंद को प्राप्त हो जाता है। एक लाख सत्रह हजार दो सौ ग्यारह ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासुपनिषत्सु ब्रह्मविद्यायां योगशास्त्रे श्रीकृष्णार्जुन संवादे सांख्ययोगो नाम द्वितीयोऽध्यायः।